हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल बिकम टॉपर पर। और हम लोग पढ़ रहे थे अपनी फिजिक्स की क्लास में यूनिट 11 विकिरण तथा द्वैत प्रकृति। तो कल की क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था आइंस्टीन के प्रकाश वैद्युत समीकरण के बारे में, यानी प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या आइंस्टीन ने किस प्रकार से की थी उसके बारे में हमने डिटेल से डिस्कस किया था। और साथ ही साथ हमने जो फोटान से रिलेटेड कॉन्सेप्ट थे, फोटान क्या होता है, उसके क्या अभिलक्षण होते हैं, उनके बारे में भी डिस्कस किया था। तो आज की क्लास में हम देखने वाले हैं टॉपिक के बारे में प्रकाश की द्वैत प्रकृति क्या होती है, और उसके बाद हम पढ़ेंगे डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य के बारे में कि डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य क्या होती है, और इसके साथ ही हमारी जो यूनिट इलेवन है पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन रहने वाला है, तो आप ज़रूर लास्ट तक वीडियो को देखें, और क्योंकि काफ़ी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन होगी आपके लिए प्रकाश की द्वैत प्रकृति से रिलेटेड और डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य से रिलेटेड। तो चलिए सम, समझते हैं और स्टार्ट करते हैं क्लास को। तो सबसे पहले क्या हुआ कि अभी तक हम देखते आए हैं कि कई प्रकाश को लेकर कई सारे वैज्ञानिकों ने अपने अपने प्रयोग किए और बहुत सारे वैज्ञानिक आए, उन्होंने प्रकाश से रिलेटेड अपनी अपनी थ्योरी दी। किसी ने प्रकाश को तरंग बताया, किसी ने प्रकाश को कण प्रकृति का बताया। तो इसको समझते हैं पहले। तो क्या हुआ कि 19वीं शताब्दी तक 19वीं शताब्दी तक सभी वैज्ञानिक इस बात से संतुष्ट थे कि प्रकाश एक तरंग ही है, यानी अभी तक प्रकाश के तरंग प्रकृति की ही पुष्टि हुई थी। जैसा कि हमने देखा जब हमने तरंग प्रकाश की पढ़ी थी यूनिट टेन, तो उसमें हमने क्या पढ़ा, विवर्तन, व्यतिकरण और ध्रुवण और जो परावर्तन, अपवर्तन, ये सभी पढ़ा। तो इन सभी जगह में प्रकाश को क्या माना गया, तरंग माना गया, यानी प्रकाश की तरंग प्रकृति से इन घटनाओं की व्याख्या की गई। और फिर वैज्ञानिक आए मैक्सवेल। मैक्सवेल तो हमने एक यूनिट पढ़ी थी विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप, तो मैक्सवेल ने बताया कि जो प्रकाश है वो विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में चलता है, यानी इन्होंने भी प्रकाश की तरंग प्रकृति को ही स्वीकार किया था वैज्ञानिक मैक्सवेल ने। उसके बाद क्या हुआ, तो जो परावर्तन, अपवर्तन, ये जो सारी घटनाएं इसमें प्रकाश के तरंग प्रकृति की पुष्टि होती है। फिर उसके बाद क्या हुआ, जब 1900 वैज्ञानिक प्लांक आए, तब उन्होंने इस प्रकृति को बदला, यानी उन्होंने बताया कि प्रकाश की अन्य भी प्रकृति होती है। नहीं तो जो वैज्ञानिक थे उनको पूरी तरीके से क्लियर हो गया था कि अब हम प्रकाश को तरंग ही मानेंगे और प्रकाश के तरंग प्रकृति से ही सारी घटनाओं की पुष्टि होती है, ऐसा वैज्ञानिक मान रहे थे। लेकिन फिर क्या हुआ, 1900 में, यानी सन 1900 में वैज्ञानिक आए मैक्स प्लांक। मैक्स प्लांक तो इन्होंने सिद्धांत दिया कि जो प्रकाश है वो एक बंडलों के रूप में चलता है, जिन्हें उन्होंने अपनी क्वांटम थ्योरी में समझाया, जिसके बारे में कल हम लोगों ने डिस्कस किया था फोटान के बारे में। तो मैक्स प्लांक ने प्रकाश ऊर्जा बंडलों के रूप में चलता है और इन्होंने इसको कण माना, यानी कण प्रकृति।
एक नई प्रकृति लेकर आए वैज्ञानिक मैक्स प्लांक। अभी तक वैज्ञानिक मान रहे थे कि प्रकाश की केवल एक ही प्रकृति होती है, तरंग प्रकृति, उसी से सभी घटनाओं की पुष्टि होती है। लेकिन फिर मैक्स प्लांक ने क्वांटम थ्योरी के अंदर बताया कि नहीं, प्रकाश एक छोटे छोटे पैकेटों या बंडलों के रूप में होता है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, फोटान कहते हैं। और फोटान क्या है? फोटान एक कण है। तो फोटान के माध्यम से उन्होंने प्रकाश के कण प्रकृति की व्याख्या की। और फिर हमने पढ़ा था वैज्ञानिक आइंस्टीन। तो आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण तो उन्होंने इसी को बेस माना था, फोटान को बेस मानकर ही उन्होंने प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या की थी। तो आइंस्टीन ने प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या की थी किसको? प्रकाश को कण मानकर। तो आइंस्टीन आए, इन्होंने भी प्रकाश के कण प्रकृति की व्याख्या की फोटान के माध्यम से। मैक्स प्लांक ने बताया कि प्रकाश जो है वो कण के रूप में चलता है, फोटान के रूप में चलता है। और उसके बाद क्या हुआ? 1924 1924 में वैज्ञानिक आए कॉम्पटन। वैज्ञानिक कॉम्पटन ने क्या किया? एक्स किरण एक्स किरण प्रकीर्णन प्रयोग किया। तो इसके माध्यम से भी उन्होंने बताया कि जो इलेक्ट्रॉन है वो फोटान के रूप में चलते हैं, यानी उन्होंने भी फोटान के माध्यम से प्रकाश के कण प्रभाव की व्याख्या की, जिसे हम कॉम्पटन प्रभाव कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर तीन वैज्ञानिक आए जिन्होंने कण प्रकृति की पुष्टि की। पहले वैज्ञानिक 1900 से पहले वैज्ञानिक मान रहे थे प्रकाश तरंग प्रकाश की प्रकृति तरंग होती है, यानी प्रकाश तरंग प्रकृति का होता है और इससे ही सभी घटनाओं की पुष्टि होती है। लेकिन फिर वैज्ञानिक मैक्स प्लांक आए, वैज्ञानिक आइंस्टीन आए और वैज्ञानिक कॉम्पटन ने अपने प्रयोगों से ये सिद्ध कर दिया कि प्रकाश है वो कण प्रकृति है, यानी प्रकाश में कण प्रकृति होती है और ये कणों के रूप में चलता है, फोटान के रूप में चलता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर इन्होंने अपने सिद्धांत दिए। तो हमने क्या देखा कि जो प्रकाश की कुछ घटनाएँ हैं, जैसे प्रकाश वैद्युत प्रभाव हो गया, कॉम्पटन प्रभाव हो गया और इसके साथ ही साथ रमन प्रभाव हो गया। वैज्ञानिक सीवी रमन के आधार पर एक रमन प्रभाव भी दिया गया था, इसमें भी प्रकाश को कण माना गया। तो प्रकाश की कण प्रकृति किन प्रभावों में हमको देखने को मिलती है? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव, कॉम्पटन प्रभाव, रमन प्रभाव। तो ये जो तीन प्रभाव थे इनमें हमको प्रकाश के कण प्रकृति की पुष्टि होती है, यानी इनकी व्याख्या सिर्फ और सिर्फ क्वांटम सिद्धांत और कण प्रकृति से ही इन प्रभाव की व्याख्या की जा सकती है। इनको तरंग प्रकाश से हम, यानी प्रकाश की प्रकृति को तरंग मानकर हम इन प्रभावों की व्याख्या नहीं कर सकते। प्रकाश विद्युत प्रभाव, कॉम्पटन प्रभाव और रमन प्रभाव की व्याख्या हम तरंग मानकर नहीं कर सकते। और कुछ घटनाएं हैं, जैसे जो हमारी घटनाएं हैं परावर्तन, परावर्तन, अपवर्तन, व्यतिकरण, विवर्तन, व्यतिकरण विवर्तन, इन घटनाओं की व्याख्या हम प्रकाश की तरंग प्रकृति से कर सकते हैं और कण प्रकृति से इनकी व्याख्या नहीं की जा सकती है। तो देखिए, कुछ घटनाएँ हैं जिनमें प्रकाश को कण मानकर ही हम उनकी व्याख्या कर सकते हैं और कुछ घटनाएँ हैं जिनमें हम प्रकाश को तरंग मानकर ही व्याख्या कर सकते हैं। तो क्या हुआ, तो ये घटनाएँ जब हमको देखने को मिली तो फिर क्या हुआ, दोहरी प्रकृति ने वैज्ञानिक कंफ्यूज हो गए। वैज्ञानिक ये कंफ्यूज हो गए कि हम प्रकाश को कण माने कि प्रकाश को तरंग माने, क्योंकि कुछ घटनाएँ प्रकाश के कण प्रभाव से होती हैं और कुछ घटनाएँ प्रकाश की तरंग तरंग सिद्धांत यानी जब हम प्रकाश की प्रकृति को तरंग मानते हैं तो कुछ घटनाओं की पुष्टि होती है और कुछ घटनाओं की पुष्टि तब होती है जब हम प्रकाश को कण मानते हैं। तो दोहरी प्रकृति से वैज्ञानिक कंफ्यूज हो गए। तो फिर एट लास्ट उन्होंने ये माना कि जो प्रकाश है, उन्होंने एट लास्ट माना कि प्रकाश है इसमें दोनों नेचर हैं, यानी कण प्रकृति भी है और तरंग प्रकृति भी है। तो एट लास्ट वैज्ञानिक इस बात पर सहमत हुए कि कण प्रकृति और तरंग प्रकृति प्रकाश में दोनों प्रकार की प्रकृति होती है, दोनों नेचर का प्रकाश होता है, कण प्रकृति भी और तरंग प्रकृति भी, और इसे ही कहा गया प्रकाश की द्वैत प्रकृति, यानी प्रकाश में दोनों गुण पाए जाते हैं, तरंग के भी और कण के भी, तो इसे ही प्रकाश की द्वैत प्रकृति कहा गया। ठीक है, तो ये ऑल ओवर इससे रिलेटेड जो कन्फ्यूजन थे वो हमने आपको बताया कि कई सारे वैज्ञानिक इसमें आए, अलग-अलग अपने हिसाब से उन्होंने प्रयोग किए, अलग-अलग व्याख्या दी, किसी ने बताया ये कण प्रकृति है, किसी ने तरंग प्रकृति। तो एट लास्ट प्रकाश को दोनों मान लिया गया, कण प्रकृति भी और तरंग प्रकृति भी। और इसी बीच ये कन्फ्यूजन चल रहा था, तो उसी बीच 1924 में एक फ्रांसीसी वैज्ञानिक फिर आते हैं, Louis de Broglie. Louis de Broglie. तो एक देखिए फिर नए वैज्ञानिक आए 1924 में, और इन्होंने एक तर्क प्रस्तुत किया। इन्होंने बताया गतिशील कण सदैव एक तरंग से संबद्ध होते हैं। इसका क्या मतलब है? तो इन्होंने बताया, इन्होंने दोनों को मिक्स करके यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट दिया, एक उन्होंने अपनी बात रखी कि ये दोनों मिक्स होते हैं, यानी जो द्रव्य कण होते हैं उनमें तरंग होती है, यानी कण सदैव कण सदैव तरंग से संबद्ध होते हैं, यानी जो फोटान है, कण है, इनमें हमेशा तरंग प्रकृति भी होती है। तो इन्होंने दोनों प्रकृति के बारे में व्याख्या की, यानी प्रकाश की द्वैत प्रकृति की व्याख्या की, और इसीलिए द्वैत प्रकृति में न केवल प्रकाश होती बल्कि द्रव्य कणों में भी द्वैत प्रकृति होती है, यानी द्रव्य कण में भी दोनों प्रकृति होती है, यानी द्रव्य और यानी कि कण और तरंग दोनों प्रकृतियां द्रव्य कणों में भी होती हैं। और उन्होंने ये भी बताया कि इलेक्ट्रॉन हो या फोटान हो, इलेक्ट्रॉन फोटान कोई भी द्रव्य कण जब गति करता है तो सदैव तरंग की भांति व्यवहार करता है, यानी जो कण है, फोटॉन अपने आप में कण है, इलेक्ट्रॉन भी कण है, तो ये जब गति करते हैं तो ये तरंग की भांति गति करते हैं, यानी इनमें तरंग प्रकृति भी होती है। तो कण में ऑलरेडी एक तरंग प्रकृति होती है, ये बताया वैज्ञानिक डी ब्रोगली ने। और इसे ही, इन तरंगों को हम क्या कहते हैं, इन तरंगों को हम द्रव्य तरंगें कहते हैं। इन तरंगों को हम द्रव्य तरंगें कहते हैं। और इनकी तरंग दैर्घ्य, तरंग दैर्घ्य जो होती है उसको हम डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य का नाम देते हैं। तो अब समझते हैं क्या है डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य। तो उसके पहले वैज्ञानिक डी ब्रोगली ने बताया कि जो कोई कण होते हैं, इलेक्ट्रॉन हो, फोटॉन हो, कोई भी द्रव्य कण है, वो सदैव तरंग की भांति व्यवहार करता है। और द्रव्य कणों से संबंध इन तरंगों के क्या कहते हैं हम, द्रव्य तरंगें कहते हैं, या इसे ही हम डी ब्रोगली तरंग भी कह सकते हैं। और इनकी तरंग दैर्घ्य को डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य कहा जाता है। अब इन्होंने ये प्रयोग दिया तो इनकी सपोर्ट में फिर एक और वैज्ञानिक आए, डेविसन और जर्मर। दो वैज्ञानिक इनके सपोर्ट में और आए, वैज्ञानिक डेविसन और जर्मर। ये अमेरिकी वैज्ञानिक थे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपने एक प्रयोग से इस बात को प्रयोग, प्रायोगिक प्रदर्शन किया कि द्रव्य कणों में भी एक तरंग प्रकृति होती है। द्रव्य कणों में भी तरंग प्रकृति होती है। वैज्ञानिक डेविसन जर्मर ने अपने प्रयोगों से ये बताया। और फिर आते हैं इंग्लैंड के एक वैज्ञानिक जीपी थॉम्सन। थॉम्सन, उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी प्रदर्शित किया कि इलेक्ट्रॉन में विवर्तन होता है, इलेक्ट्रॉन पुंज में विवर्तन होता है। तो क्या मतलब है, इलेक्ट्रॉन तो एक कण है और उसमें विवर्तन होता है, यानी तरंग की घटना होती है, तरंग प्रकृति घटना होती है, यानी कि कण हमेशा तरंग की भांति व्यवहार करते हैं। इस बात की पुष्टि हो गई, तीन वैज्ञानिकों ने कर दी। सबसे पहले डी ब्रोगली फ्रांसीसी वैज्ञानिक, फिर आए अमेरिकी वैज्ञानिक डेविसन जर्मर, उन्होंने एक प्रयोग के माध्यम से बताया द्रव कणों की तरंग प्रकृति के बारे में प्रायोगिक प्रदर्शन किया। उसके बाद 1927 में वैज्ञानिक आए डेविसन जर्मर और 1928 में वैज्ञानिक जीपी थॉम्सन ने ये बताया कि जो इलेक्ट्रॉन है उसमें विवर्तन की पुष्टि होती है, यानी विवर्तन इलेक्ट्रॉन पुंज में विवर्तन होता है। तो उन्होंने इलेक्ट्रॉन पुंज में विवर्तन से ये दर्शाया कि जो द्रव्य कण होते हैं उनमें तरंग प्रकृति होती है। तो देखिए किस प्रकार से बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन है, बहुत ही सारे वैज्ञानिक आए, अलग-अलग कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया। तो हमको इसमें सीधा सा याद रखना है कि प्रकाश की तरंग प्रकृति से किसकी व्याख्या होती है, परावर्तन, अपवर्तन, व्यतिकरण, विवर्तन। और प्रकाश के कण प्रकृति से जितने भी प्रभाव हैं, प्रकाश विद्युत प्रभाव, रमन प्रभाव और कॉम्पटन प्रभाव। तो ये तीन वैज्ञानिक थे, कॉम्पटन ने कॉम्पटन प्रभाव और उसके बाद रमन ने रमन प्रभाव, प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या किसने की थी, आइंस्टीन और मैक्स प्लांक ने मिलकर।
ये इतनी बात हो गई। और प्रकाश को विद्युत चुंबकीय किसने माना? मैक्सवेल ने माना। और उसके बाद ये तीन वैज्ञानिक आए, डी ब्रोगली, डेविसन, जर्मर, यानी चार वैज्ञानिक हो गए, डी ब्रोगली, डेविसन एवं जर्मर और जीपी थॉम्सन। इन्होंने क्या माना? इन्होंने द्रव्य कण को तरंग प्रकृति माना, यानी इन्होंने प्रकाश की द्वैत प्रकृति को स्वीकार किया और उसको प्रूव करके भी इन लोगों ने दिखाया। तो ये ऑल ओवर कॉन्सेप्ट था, थ्योरी पोर्शन था इसका, और ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी आ सकता है। डी ब्रोगली तरंगदैर्घ्य की व्याख्या कीजिए तो आपको पहले थोड़ा सा इसका बेस बताना पड़ेगा, किस प्रकार से प्रकाश की अलग अलग व्याख्या की गई अलग अलग वैज्ञानिकों के द्वारा, और फिर इसका जो न्यूमेरिकली फॉर्म है वो हमको प्रूव करना होगा, जिसे अब हम प्रूव करने जा रहे हैं। तो प्रकाश के क्वांटम सिद्धांत के अनुसार प्रकाश न्यू संबद्ध फोटान की ऊर्जा हम सबसे पहले यहाँ पर लेंगे ई बराबर, यानी ये भी सहारा लेंगे किसका, मैक्स प्लांक की क्वांटम थ्योरी का, ई बराबर एच न्यू। एच क्या है? प्लांक नियतांक, न्यू आवृत्ति, ई फोटान की ऊर्जा। अब क्या होगा यहाँ पर आइंस्टीन की सापेक्षता के सिद्धांत के अनुसार हम इसको बराबर करेंगे, यानी आइंस्टीन ने अपना सापेक्ष सापेक्षता के जो सिद्धांत दिया था ई बराबर एम सी स्क्वायर, उसको हम यहाँ पर बराबर करेंगे। अब क्या करेंगे, समीकरण एक और दो, देखिए यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड बराबर है तो राइट हैंड साइड बराबर होगी एच न्यू बराबर एम सी स्क्वायर। अब यहाँ से एम बराबर क्या आ जाएगा, H nu upon C square बराबर एच अपान, इसे सी लैम्डा भी कहा जा सकता है क्योंकि लैम्डा बराबर सी अपान म्यू होता है। अब क्या हुआ कि फोटान प्रकाश की चाल, यानी फोटान प्रकाश की चाल से चलता है, हमने कल फोटान के लक्षण में आपको ये बात बताई थी। तो एम द्रव्यमान हमको मिल गया और अब हमको क्या निकालना है, हमको इसका फोटान का संवेग निकालना है। फोटान का संवेग निकालना है यानी पी बराबर एम वी होता है, जो फार्मूला होता है पी बराबर एम वी होता है, लेकिन यहाँ पर वी की जगह हम क्या रखेंगे, प्रकाश का वेग सी। अब एम की जगह एम का मान रखने पर H upon C lambda into C, C से सी कैंसिल हो गया, यानी हमको क्या मिला, हमको मिला यहाँ पर पी बराबर H lambda, H upon lambda. ये आ गया फोटान के संवेग का फार्मूला, पी बराबर एच अपान लैम्डा। और यहीं से लैम्डा बराबर क्या मिल जाएगा हमको, लैम्डा बराबर मिल जाएगा एच अपान पी। ये हमको लैम्डा बराबर यहाँ से मिल जाएगा। तो फोटान से संबद्ध तरंग दैर्घ्य का मान क्या होता है, एच अपान पी होता है। ये डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य का फार्मूला हमको देखने को मिला। या इसे ही हम एक और रूप में लिख सकते हैं, लैम्डा बराबर H upon M V, P बराबर एम वी हमने लिख दी। तो ये तरंग दैर्घ्य का फार्मूला आया, जिसे हम डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य का फार्मूला भी कह सकते हैं। यानी यहाँ पर कण का द्रव्यमान क्या है, एम है, वो वी वेग वी से गतिमान है, और एच यहाँ पर प्लांक नियतांक है, लैम्डा उस अ, की तरंग दैर्घ्य है। और इसी को हम कहते हैं क्या, डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य का व्यंजक, डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य का व्यंजक है।
अब देखिए तो ये द्रव्य तरंगें हो गई। अब इनके गुण क्या होते हैं अलग अलग तो गुण होती है हल्के कण से बद्ध डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य सदैव दीर्घ होती है, यानी अब यहीं से हम रिलेशन निकालेंगे तो देखिए लैम्डा अनुक्रमानुपाती वन अपान एम होता है, यानी ज़्यादा द्रव्यमान तो कम तरंग दैर्घ्य, कम द्रव्यमान तो ज़्यादा तरंग दैर्घ्य। ये एक कॉन्सेप्ट हमको मिला और उसके साथ ही लैम्डा वन अपान वी, जिसका, जिस द्रव्य तरंग का वेग ज़्यादा होगा उसकी तरंग दैर्घ्य कम होगी और जिसकी तरंग दैर्घ्य कम होगी उसका वेग ज़्यादा होगा, यानी रेसिप्रोकल रिलेशन हमको यहाँ पर देखने को मिलता है। द्रव्य तरंगें कण के आवेश पर निर्भर नहीं करती, यानी जो द्रव्य तरंगें होती हैं आवेश पर डिपेंड नहीं करती। देखिए कहीं फार्मूले पे आवेश है भी नहीं तो इसीलिए वो उस पर डिपेंड भी नहीं करती। और ये विद्युत चुंबकीय तरंगें नहीं है, जो द्रव्य तरंगें हैं ये विद्युत चुंबकीय तरंगें नहीं है, ये भी बात आपको याद रखनी है। अब इलेक्ट्रॉन से बद्ध डी ब्रोगली तरंग तो इसी में हमको क्या करना है, इसी से रिलेटेड जो फार्मूले हैं वो केवल हमको याद रखने हैं। तो एक फार्मूला और बनता है लैम्डा, जिनका उपयोग आपको न्यूमेरिकल्स में करना होगा, अंडर रूट टू एम के। ये एक फार्मूला बनता है डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य का, क्योंकि अगर गतिज ऊर्जा दी गई है क्वेश्चन में तो हम इसको गतिज ऊर्जा के फॉर्म में भी डिनोट कर सकते हैं। और यहाँ पर के बराबर ई वी होता है फार्मूला, तो एक फार्मूला बनेगा under root two M E V. ये भी एक डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य का ही फार्मूला है। और अब हम इसको अगर न्यूमेरिकली फॉर्म में डिनोट करें तो देखिए लैम्डा बराबर H upon under root two M E V, ये हमने निकाला फार्मूला। इसमें ई क्या है, ई है इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन पर आवेश, और वी यहाँ पर है विभवांतर दिया हुआ है। तो अब इनके मान रखेंगे, देखिए एच का मान होता है क्या, six point six three into ten to the power minus thirty four joule per second, ये होता है एच का मान। उसके बाद एम का मान यानी इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान nine point one into ten to the power minus thirty one K G, और इलेक्ट्रॉन का आवेश one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और वी वोल्ट, वी की जगह वी वोल्ट रखेंगे, विभवांतर हमको पता नहीं है। तो जब ये मान हम इस फार्मूले में रखेंगे तो हमको फाइनली यहाँ पर मिलेगा न्यूमेरिकली फॉर्म में twelve point two seven upon under root V, ये फार्मूला आएगा न्यूमेरिकली फॉर्म में, और जो कि होगा किसमें, एंगस्ट्रॉम में, यानी जो तरंग दैर्घ्य मिलेगी वो हमको एंगस्ट्रॉम में मिलेगी। तो ये था डी ब्रोगली तरंग दैर्घ्य से रिलेटेड पूरा कॉन्सेप्ट है। तो कुछ न्यूमेरिकली फॉर्म में भी हमको, हमने उसको प्रूव किया और थ्योरेटिकल भी बताया पोर्शन ने कि डी ब्रोगली ने क्या किया, प्रकाश की कण प्रकृति क्या होती है, प्रकाश की तरंग प्रकृति क्या होती है, प्रकाश की द्वैत प्रकृति क्या होती है, और किन वैज्ञानिकों ने प्रकाश को कण माना, किन वैज्ञानिकों ने प्रकाश को तरंग माना, और किन वैज्ञानिकों ने प्रकाश की दोनों प्रकृति को स्वीकार किया। तो ये ऑल ओवर टॉपिक था और इसके साथ ही हमारी यूनिट इलेवन पूरी तरीके से कंप्लीट होती है।
और अब हम आगे जो हमारी बची हुई यूनिट्स हैं ट्वेल्व, थर्टीन और फोर्टीन, तो ये जो ट्वेल्व थर्टीन यूनिट है ये रिलेटेड है किससे, परमाणु से, यानी कि एटम से रिलेटेड यूनिट है जिनके बारे में हम पढ़ेंगे। और ये जो फोर्टीन यूनिट है ये सेमीकंडक्टर यानी अर्धचालक से रिलेटेड ये यूनिट है। तो ये तीन यूनिट हमारी बची हैं, तो इनको भी हम कंप्लीट करेंगे और इस प्रकार से हमारा जो फिजिक्स का सिलेबस है पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। यानी आज की क्लास के बाद हम लोगों ने लाइट से रिलेटेड सभी कॉन्सेप्ट को पढ़ लिया है, क्योंकि नाइन और टेन यूनिट हमने सबसे पहले ही पढ़ी थी शुरुआत में, और प्रकाश से रिलेटेड एक और ये यूनिट थी यूनिट इलेवन, जिसमें द्वैत प्रकृति के बारे में बताया गया, तो इसके बारे में भी हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया। तो इस प्रकार लाइट से रिलेटेड मैग्नेट, इलेक्ट्रोस्टैटिक, ये जो बड़े बड़े पार्ट्स थे इस फिजिक्स के, वो हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। बस एटम की दो यूनिट्स, उसके बाद सेमीकंडक्टर अर्धचालक की एक यूनिट, और हमारा पूरा सिलेबस पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई यूनिट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।